नमस्कार दोस्तों, तो इस वीडियो में हम बात करेंगे आपके को सर्कुलर पेपर के बारे में। आपका जो पेपर होगा को सर्कुलर का paper B A, B S C, B com, B B A second semester के लिए है, B A first year second semester के लिए। तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आपके एग्जाम में किस तरह से क्वेश्चन आते हैं। तो यह क्वेश्चन है एग्जामिनेशन यानी ट्वेंटी टू का, यानी कि 2022 का, यानी प्रीवियस यानी पिछले एग्जाम का पेपर है, first A I D and health. ठीक है, तो आइए हम क्वेश्चन को शुरू करते हैं। तो इसमें आपको टोटल, अ, एक घंटा या डेढ़ घंटे का समय मिलेगा और 50 क्वेश्चन से 75 क्वेश्चन तक हो सकते हैं। तो इस वीडियो में हम आपको 50 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताएंगे। तो आप इस वीडियो को देखें और जानें कि इस तरह से क्वेश्चन आएंगे। आप डरिएगा नहीं इस पेपर में, क्योंकि यह इस पेपर में पास होना भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आपको इस पेपर में पास होना है, नहीं तो आपके पेपर में बैक भी लग सकता है। ठीक है, चलिए तो क्वेश्चन को शुरू करते हैं। तो जिन लोगों के साथ अभी आपने वीडियो को शेयर नहीं किया है तो वीडियो को शेयर कर दें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें, अपने दोस्तों के साथ। और आप भी वीडियो को देखें और चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। ठीक है, तो इसमें पहला क्वेश्चन दिया गया है, मानसिक स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? ठीक है, यानी mental health day celebration on, यानी कि मानसिक स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर है 10 अक्टूबर को मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अ, आत्महत्या के संकेतों को पहचानकर इससे बचा जा सकता है, यानी कि suicide can be avoid by identify it in identifying its warning signs, यानी कि आत्महत्या के संकेतों को पहचानकर इससे बचा सक-, जा सकता है। यानी कि सत्य, यानी कि सत्य को जानकर हम आत्महत्या के, यानी आत्महत्या को हम रोक सकते हैं। यानी कि आप क्यों कर रहे हैं आत्महत्या, किस लिए कर रहे हैं, तो उसको हम पहचान कर आत्महत्या को रोक सकते हैं। आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस हमारा, इनमें से कौन संवेदी अंग नहीं है? तो जीभ, नाक, आँख, ये सभी क्या है, संवेदी अंग है। बट जो हमारा गला है यानी थ्रोट, ठीक है, यह हमारा संवेदी अंग नहीं है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दिया गया है, यौन शिक्षा का क्या उद्देश्य है? तो यौन संबंधी सही जानकारी देना। ऑप्शन नंबर बी क्या है, इसका राइट आंसर है। तो गाइस कुछ इस तरह से क्वेश्चन आपके एग्जाम में यानी first A I D and health के एग्जाम में क्वेश्चन आएंगे। तो इस पेपर को भी तैयार करके जाइएगा, यानी कि इस वीडियो को देख कर जाइएगा, क्योंकि हो सकता है इस वीडियो में से भी आपके 10-15 क्वेश्चन फंस, यानी कि फंस सकते हैं, आ, आ सकते हैं। ठीक है, यौन शिक्षा किसके द्वारा दी जाती है? तो उपयुक्त में से सभी के द्वारा दी जाती है, माता पिता, भाई बहन, अध्यापक और दोस्त अथवा नज़दीकी संबंधी के द्वारा। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। और दिया गया है परिवार नियोजन का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो परिवार नियोजन का मुख्य उद्देश्य क्या है? दो बच्चों के बीच में अंतर, दो बच्चों के बीच में अंतर, यह परिवार नियोजन का मुख्य उद्देश्य है, यानी the main objective of family plan planning क्या है? डिफरेंस और gap in birth between two children. ठीक है, आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अ, दिया गया है समाज पर, क्या दिया है? समा-, समाज पर आपदा के परिणाम होते हैं। समाज पर जो हमारी आपदा आती है यानी we are the, consequence of diseases, यानी कि डिसीजेस ऑन सोसाइटी। ठीक है, आ, मतलब समाज पर आपदा के परिणाम क्या होते हैं? तो जीवन का नुकसान होता है, संपत्ति को नुकसान होता है, पर्यावरण को नुकसान होता है। तो ऑप्शन नंबर क्या है? डी इसका राइट आंसर है। ये बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन प्राकृतिक आपदा नहीं है? तो प्लांट से गैस रिसाव, यह क्या है? यानी कि प्लांट से गैस रिसाव यानी किसी प्रकार का शॉर्ट सर्किट, यह क्या है? प्राकृतिक आपदा नहीं है। तो ऑप्शन नंबर क्या है? सी इसका राइट आंसर है। आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राथमिक चिकित्सा दिवस कब मनाया जाता है? यानी first A I D day is declare, ठीक है, प्राथमिक चिकित्सा दिवस कब मनाया जाता है? सितंबर के दूसरे शनिवार को मनाया जाता है। तो सितंबर के दूसरे शनिवार को प्राथमिक चिकित्सा दिवस मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है गाइस, प्राथमिक चिकित्सा है तो एक तत्कालिक जीवन रक्षक उपचार है। यानी कि प्राथमिक चिकित्सा का मतलब क्या होता है? यदि आपके आस पास यानी कि आपके सामने कोई या हादसा हो जाता है या एक्सीडेंट होता है, हो जाता है, यदि आप प्राथमिक चिकित्सा से परिचित हैं तो तत्काल उस आदमी की मदद कर सकते हैं और उसकी जान बचा सकते हैं। तो प्राथमिक चिकित्सा है एक प्रकार का तत्कालिक जीवन रक्षा उपचार, यानी कि जीवन की रक्षा करना। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्राथमिक चिकित्सा के प्रमुख गुण क्या हैं? तो बुद्धिमानी, सेवा भाव और दक्षता, यह सभी क्या है हमारे प्राथमिक चिकित्सा के क्या हैं? गुण हैं, यानी कि intelligence, serving nature and skilled, ये सभी क्या है प्राथमिक यानी प्राथमिक चिकित्सा के गुण हैं। और दिया है प्राथमिक चिकित्सा किस स्थान पर नहीं दी जाती है? प्राथमिक चिकित्सा किस स्थान पर नहीं दी जाती है? सड़क पर, अस्पताल में, पार्क में, घर में। तो किसमें नहीं दी जाती है? सड़क पर प्राथमिक चिकित्सा नहीं दी जा सकती है, ठीक है, यानी किसी सुरक्षित स्थान पर या किसी मतलब फील्ड वगैरह यानी जगह जहाँ पर हो वहाँ पर प्राथमिक चिकित्सा दी जा सकती है। आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है दोस्तों, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र की अवधारणा को प्रस्तुत किसने किया है? यानी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र की अवधारणा को प्रस्तुत किया है किसने? भोर कमेटी 1946 ने, भोर कमेटी ने प्रस्तुत किया है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। प्राथमिक चिकित्सा का प्रथम कार्य क्या है? सीपीआर करना, यानी कि तत्काल, यानी कि उसे प्राथमिक चिकित्सा का मतलब क्या होता है? उसे तत्कालीन सेवा प्रदान करना, ठीक है। सीपीआर का मतलब क्या होता है? तत्कालीन सेवा उसको प्रदान करना। ऑप्शन नंबर क्या है? सी इसका राइट आंसर है। और दिया है प्राथमिक चिकित्सक का दायित्व पूर्ण हो जाता है। प्राथमिक चिकित्सा का यानी कि जो प्राथमिक चिकित्सा है उसका दायित्व तब तक पूरा हो, यानी कब पूरा होता है? जब एक कुशल चिकित्सक यानी एक डॉक्टर मामला संभाल लेता है, तब हमारा प्राथमिक चिकित्सा क्या हो जाता है? पूर्ण हो जाता है। ऑप्शन नंबर क्या है? सी इसका राइट आंसर है। तो आप यदि आप यानी कि कंसेप्ट समझ के जाएंगे, यानी कि आप अपने दिमाग से भी इस पेपर को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में किसका होना आवश्यक है? तो छः चिकित्सक अधिकारियों का, छः बिस्तरों का, एक खा मतलब दवाखानों का, यानी उपयुक्त में से सभी का। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
तो गाइस इस पेपर में आप कॉमन सेंस का बहुत यूज करिएगा, क्योंकि आप इसका तो क्लास व्लास उतना चलता नहीं आपके कॉलेज में, तो इसका मतलब आप इस यूज करिएगा, कॉमन सेंस वाले क्वेश्चन है ये सब। प्राथमिक चिकित्सा यानी दैनिक जीवन में उपयोग होने वाले प्राथमिक चिकित्सा का उद्देश्य क्या है? तो अस्थायी चिकित्सा, जीवन रक्षा करना, तुरंत सहायता करना। उपरोक्त में से सभी ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, दिया गया है वह चिकित्सालय जो दूर दराज के क्षेत्रों में बस द्वारा चिकित्साएं सुविधाएं प्रदान करता है उसे हम क्या कहते हैं? चलती फिरती डिपेंसरी कहते हैं। क्या है? चलती फिरती डिपेंसरी कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। दिया गया है बीमार या घायल व्यक्ति को ले जाने का सबसे अच्छा साधन क्या है? बीमार या घायल व्यक्ति को ले जाने का सबसे अच्छा साधन है एम्बुलेंस। ऑप्शन नंबर क्या है? बी इसका राइट आंसर। ले तो जा सकते हैं कार से भी, ठीक है, लेकिन एम्बुलेंस क्या है? सबसे अच्छा साधन है। और यह है जहरीले जानवर के, यानी कि जहरीले जानवर के, या तो कह सकते हैं जहरीले जानवर के काटे या डसे जाने पर शरीर में किस चीज़ का फैलने का डर रहता है? तो किस चीज़ का फैलने का डर रहता है? जहर का फैलने का डर रहता है। ऑप्शन नंबर क्या है? बी इसका राइट आंसर है। आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यदि आप गंभीर रक्त स्राव देखते हैं तो आपको क्या करना चाहिए उस समय? यदि आप गंभीर रक्त यानी कि रक्त का बहना देखते हैं तो आपको उस समय साफ कपड़े से ढक देना चाहिए। ऑप्शन नंबर सी क्या है इसका राइट आंसर है। साफ कपड़े से ढक देना यानी कि बांध देना चाहिए। सर्प द्वारा काटे गए व्यक्ति को रोकना चाहिए सोने से, इसको ध्यान में रखिएगा। आज मतलब बहुत से लोगों को काट लेते हैं सांप, तो उस पर ध्यान देना चाहिए। स्लीपिंग यानी सोने से, यानी कि सोने पर उनको ध्यान, यानी उनको नींद नहीं आना चाहिए, इस इतना ध्यान रखिए। यदि आपको सर्प काटा है तो आप सोएगा यानी कि सोइएगा नहीं, यानी कि नींद आपको नहीं आना चाहिए। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। आइए हम बताते हैं आपको सीपीआर का फुल फॉर्म क्या होता है। अभी हमने आपको बताया है सीपीआर क्या होता है, ठीक है, यानी तुरंत इलाज करना, ठीक है। सीपीआर का फुल फॉर्म होता है कार्डियो पल्मोनरी रिसासिटेशन। क्या है? रिसासिटेशन। ऑप्शन नंबर क्या है? ए इसका राइट आंसर है। आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दिया गया है ए बी पी यू पैमाने में ए का अर्थ क्या होता है? ए बी पी यू पैमाने में ए का अर्थ होता है सतर्कता यानी कि अलर्टनेस। ऑप्शन नंबर क्या है? बी इसका राइट आंसर है। आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस हमारा, सामान्य नियम के तहत हाथ कितने सेकंड तक धोना चाहिए? सामान्य नियम के तहत हाथ को 20 सेकंड तक धोना चाहिए। ऑप्शन नंबर क्या है? ए इसका राइट आंसर है। आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यदि साबुन उपलब्ध न हो तो हाथ धोने के लिए हम किसका उपयोग करेंगे? यदि साबुन उपलब्ध न हो तो हाथ धोने के लिए हम मिट्टी का उपयोग कर सकते हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। बहुत ही रेयर केस में हमें मिट्टी का यूज करना चाहिए।
एक अच्छे सैनिटाइजर में पाया जाता है, तो एक अच्छे सैनिटाइजर में तेल, साबुन, एल्कोहल, उपरोक्त में से सभी, ऑप्शन नंबर डी सभी पाए जाते हैं। आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। पीपीई किट का उपयोग किससे बचने के लिए किया जाता है? पीपीई, ठीक है, पीपीई किट का उपयोग किससे बचने के लिए किया जाता है? तीव्र संक्रमण बचने, यानी कि तीव्र संक्रमण से बचने के लिए किया जाता है। ऑप्शन नंबर क्या है? बी इसका राइट आंसर। आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है ओ आर एस का पूर्ण रूप क्या है? यानी कि ओ आर एस का फुल फॉर्म क्या है? Oral hydration solution, oral hydration सोरल, ठीक है, oral hydration solution. Option number क्या है? ए इसका राइट आंसर है। आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इनहेलर क्या दिया है? इनहेलर का उपयोग किसके लिए किया जाता है? यानी कि इनहेलर का उपयोग किया जाता है अस्थमा की बीमारी में हम इनहेलर का उपयोग किया जाता है। आपने कभी मतलब फिल्मों में देखा होगा, ये मतलब जिसको अस्थमा की बीमारी रहती है तो इस तरह से मतलब कुछ स्प्रे की तरह मुंह में डालते हैं, उसे हम इनहेलर कहते हैं, ठीक है, अस्थमा की बीमारी में लिया जाता है। आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। बच्चे को किस वस्तु से निगलने के बाद घुटन हो सकती है? सिक्का, बटन, छोटा खिलौना, यानी कि उपयुक्त में से सभी। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। खून को जमने में मदद करती है, तो खून को जमने में कौन मदद करती है? डब्ल्यू बी सी, प्लेटलेट और R B C. Option number D इसका राइट आंसर है। आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल के दौरे का संकेत नहीं है, तो पसीना आना यह दिल के दौरे का संकेत नहीं है। यदि दिल का दौरा पड़ता है तो सबसे पहले आपको छाती में दर्द होगा, फिर कंधे तक मतलब कंधे वगैरह में नाखून से खून बहना, ये सब मतलब हो जाएंगे। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। दिल के दौरे में पसीना आना यह मतलब इसका संकेत नहीं है। हड्डी टूटना या मुड़ना कहलाता है, क्या कहलाता है? मोच, अस्थिभंग, जोड़। ऑप्शन नंबर डी सभी। आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सबसे शरीर की सबसे लंबी हड्डी को आ, क्या है? शरीर की सबसे लंबी हड्डी है कौन है? जांघ की हड्डी है, यानी कि thigh bones. Option number B इसका राइट आंसर है। आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। मोच या हड्डी चोटों में क्या नहीं करना चाहिए? मोच या हड्डी की चोटों में क्या नहीं करना चाहिए? चोट की मालिश न करें, चोट पर गर्म सिकाई न करें, गतिविधि जारी न रखने दें। ऑप्शन नंबर क्या है? डी इसका राइट आंसर है, यानी कि प्राथमिक उपचार यानी कि किसी नज़दीकी अस्पताल में ले जाना चाहिए, हड्डी वाले डॉक्टर के पास। तंत्रिका तंत्र के अंग होते हैं, तो उपरोक्त में से सभी तंत्रिका तंत्र के अंग होते हैं। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। आ, किसका मस्तिष्क, क्या पूछ रहा है? आ, किसका मस्तिष्क सर्वाधिक जटिल और गूढ़ है? किसका मस्तिष्क सर्वाधिक जटिल और गूढ़ है? मनुष्य का मस्तिष्क सबसे जटिल और सर्वाधिक गूढ़ है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है।
मिर्गी की संभावना किस आयु वर्ग में अधिक होती है? मिर्गी की संभावना किस आयु में सबसे ज़्यादा होती है? किशोरावस्था में। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चक्कर आने का कारण क्या होता है? मस्तिष्क में अस्थायी कम रक्तचाप की पूर्ति, यानी कम खून की पूर्ति। ऑप्शन नंबर यानी कि हमारा जो रक्त है वो मस्तिष्क तक अस्थायी रूप से कम पहुंच रहा है, तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। और क्या दिया गया है? खाद्य विषाक्तता का सबसे आम लक्षण क्या है? खाद्य विषाक्तता का सबसे आम लक्षण है कब्ज आना, यानी कि जल्दी जल्दी शौच जाना। ऑप्शन नंबर क्या है? बी इसका राइट आंसर है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे अधिक पाचन क्रिया कहाँ होती है? सबसे अधिक पाचन क्रिया छोटी आंत, पेट, बड़ी आंत। ऑप्शन नंबर क्या है? डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यकृत पाचन में किस प्रकार का सहायता करता है? या जो हमारा यकृत है वो पाचन में किस प्रकार की सहायता करता है? पित्त रस का उत्पादन करता है। ऑप्शन नंबर क्या है? सी इसका राइट आंसर है। और पाचन क्रिया शुरू होती है, तो पाचन क्रिया कहाँ से शुरू होती है? तो हमारे मुख से। जब हम खाना खाते हैं तो हमारे मुख से ही पाचन क्रिया लार के माध्यम से शुरू हो जाती है। ऑप्शन नंबर क्या है? बी इसका राइट आंसर है। इसको ध्यान में रखिएगा, क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन बहुत कठिन नहीं आ गया आपके एग्जाम में। तो पित्त रस बनता है, तो पित्त रस बड़ी आंत, छोट यकृत और पेट में बनता है। ऑप्शन नंबर क्या है? डी इसका राइट आंसर। यानी कि कई प्रोसेस होते हैं पित्त रस बनने के, तो वही दिया गया है। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। डायरिया है, डायरिया, डायरिया रोग के कारण क्या है? डायरिया रोग का कारण है गंदा पानी, अस्वच्छता व वायरस, ये सभी क्या हैं? डायरिया रोग के कारण हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन में दिया गया है दोस्तों, कोई हानिकारक केमिकल आंखों में गिर जाए तो कितनी देर तक आंखों को साफ पानी से धोना चाहिए? लगभग पंद्रह मिनट तक अपनी आंखों को धोना चाहिए। यदि कोई भी केमिकल या हानिकारक चीज़ आपके आँख में चली गई है तो पंद्रह मिनट तक आप आँख को अपने धोएं ठंडे पानी या गर्म पानी से। सांप के काटने पर प्राथमिक चिकित्सा के रूप में क्या किया जाना चाहिए? मरीज को आराम, शांति व आश्वासन दें, मरीज को सोने दें और नज़र रखें, पीड़ित अंग को कसकर बांध दें। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। रक्त स्राव होता है, यानी कि रक्त, रक्त हमारा जो रक्त स्राव है वो क्या है? किसी भी चोट के कारण फटी रक्त वाहिका से निकलने वाले रक्त की प्रक्रिया को हम रक्त स्राव कहते हैं। ऑप्शन नंबर क्या है? ए इसका राइट आंसर है। आइए इस क्वेश्चन का हम लास्ट को, यानी कि इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन की बात करते हैं हम। तो हमारा लास्ट क्वेश्चन दिया गया है, रक्त स्राव के कारण शरीर को क्या हानि होती है? रक्त स्राव के कारण शरीर की क्या क्या हानि होती है? यानी कि हमारा शरीर बेहोशी की हालत में होने लगता है। ऑप्शन नंबर क्या है? ए इसका राइट आंसर है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर क्या है? ए इसका राइट आंसर है। तो I hope आपको क्वेश्चन समझ में आए होंगे। यदि आपको क्वेश्चन समझ में आएगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें जो भी first A I D and health का एग्जाम देने जाएंगे, ठीक है। ये को सर्कुलर का पेपर है आपका, इसको ध्यान में रखिएगा। तो बेस्ट ऑफ लक, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो इसके पहले वाले वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या तो हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाइएगा, आपको वहाँ पर भी मिल जाएगा।